Subscribe Indian News Analysis channel and press the bell icon for the latest defense updates.
आईने हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और हमेशा की तरह एक बार फिर से हाजिर हैं आपके लिए देश और विदेश की प्रमुख अपडेट्स को लेकर के। तो आइए नज़र डाल लेते हैं। आज की अपनी पहली अपडेट में हम बात करेंगे defence research and development organisation से आई एक बड़ी अपडेट के बारे में। डीआरडीओ की एक नई मिसाइल प्रोजेक्ट के बारे में पता चला है, जहां पर बताया जा रहा है कि डीआरडीओ इस समय एक नए प्रकार की मिसाइल पर काम कर रहा है जो कि अस्त्र मार्क टू से ज़्यादा रेंज वाली होगी। वहीं इसकी रेंज अस्त्र मार्क थ्री के बराबर भी हो सकती है। बस फ़र्क इतना होगा कि इसमें अस्त्र मार्क थ्री के जैसे एयर ब्रीथिंग रैमजेट प्रपल्शन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, क्योंकि आपको तो पता ही है कि एयर ब्रीथिंग जो रैमजेट प्रपल्शन है ये ट्रेडिशनल सॉलिड फ्यूल की तुलना में ज़्यादा रेंज प्रदान करता है, लेकिन इसके चलते कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसके चलते जो मिसाइल है वो बड़ी संख्या में खरीदी नहीं जाती हैं। लेकिन डीआरडीओ का प्लान ये है कि वो नई मिसाइल को विकसित करेंगे जिसमें ट्रेडिशनल सॉलिड फ्यूल प्रपल्शन का इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन इसकी रेंज 280 किलोमीटर से ज़्यादा होने वाली है और इसकी जो कॉस्ट होगी वो अस्त्र मार्क थ्री की तुलना में लगभग आधी होने वाली है। अस्त्र मार्क वन की बात करें तो उसकी जो रेंज है वो 160 किलोमीटर की है, सॉरी 110 किलोमीटर की है। अस्त्र मार्क टू की रेंज 160 किलोमीटर की है। वहीं अस्त्र मार्क थ्री की रेंज जो इस समय मानी जा रही है वो साढ़े तीन सौ किलोमीटर के आसपास होने वाली है। वहीं ये जो नई मिसाइल है इसकी रेंज 280 किलोमीटर के आसपास क्लेम की जाती है। हमारी अगली बड़ी अपडेट Indian Coast Guard को लेकर के आ रही है। Indian Coast Guard ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ एक नए हेलीकॉप्टर प्रोजेक्ट को लेकर के बात करनी शुरू कर दी है और माना जा रहा है कि इस समय Indian Coast Guard और HAL के बीच में Indian Multirole हेलीकॉप्टर के एक मॉडिफाइड वेरिएंट को लेकर के बात की जा रही है, जो कि Indian Coast Guard के रिक्वायरमेंट के आधार पर बनाए जाएंगे। Indian Coast Guard को तकरीबन चौदह की संख्या में इन हेलीकॉप्टर्स की ज़रूरत होने वाली है, जिनका इस्तेमाल सर्वेलेंस, रेस्क्यू और भी दूसरे जो सिक्योरिटी रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं उनमें किया जाना है। Indian Coast Guard ने पहले भी एक इंटरनेशनल टेंडर को निकाला था, जिसका जवाब रशिया और एयरबस के द्वारा दिया गया था और उस समय रशिया ने अपना कामोव के A thirty two A eleven और एयरबस ने H two twenty five M helicopter offer किया था, लेकिन बाद में रशिया ने अपने कामोव को इस पूरे के पूरे टेंडर से बाहर कर लिया था और एक सिंगल वेंडर सिचुएशन बन गई थी, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ एयरबस का ही ऑफर मौजूद था और बाद में यह टेंडर कैंसिल कर दिया गया। और अब ये चाहती है Indian Coast Guard की कोई भी फॉरेन हेलीकॉप्टर लेने से अच्छा है कि इंडिजिनस हेलीकॉप्टर पर जाया जाए और इसी के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और Indian Coast Guard के बीच में जो बातचीत है वो चल रही है और माना जा रहा है कि इसके सकारात्मक जो रिजल्ट्स हैं वो निकल सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि हाल ही में Indian Coast Guard ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ जो लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स हैं उनको लेकर के भी बातचीत शुरू करी है और एक बड़ा ऑर्डर Indian Coast Guard के द्वारा दिया जा सकता है।
हाल ही में हमने देखा कि टाटा और एयरबस के ज्वाइंट वेंचर के बाद कई और फॉरेन एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर्स हैं जिन्होंने अपना इंटरेस्ट इस समय इंडिया में केंद्रित कर लिया है, जिसमें Boeing और Embraer का नाम सामने आ रहा है। और अब इन दोनों कंपनियों ने भारत सरकार से रिक्वेस्ट करी है कि इन्हें भारत में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट खोलने की जो परमिशन है वो दी जाए, लेकिन इसके लिए वो ये चाहते हैं कि जो इनका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट रहेगा जिसमें पैसेंजर प्लेन्स और दूसरे एयरक्राफ्ट का निर्माण किया जाना है वो किसी एयरपोर्ट के नज़दीक हो, ताकि आगे चल के जो ट्रायल्स हैं, जो टेस्टिंग है, वो इनके लिए काफ़ी आसान हो जाए। और इस समय माना जा रहा है कि भारत सरकार उनके इस प्रपोजल पे काफ़ी गंभीरता से विचार कर रही है, क्योंकि भारत का टारगेट भी यही है कि भारत सरकार चाहती है कि आने वाले समय में भारत को एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाए। और इस समय सरकार या ये कह लें सिविल एविएशन मिनिस्ट्री जो है वो पाँच से छः ऐसे एयरपोर्ट्स को आइडेंटिफाई कर रही है जहां आपके आसपास काफ़ी बड़ी ज़मीनें पड़ी हुई हैं, ताकि उनका इस्तेमाल इन एयरक्राफ्ट्स के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट के तौर पर किया जा सके। माना जा रहा है कि कुछ लैंड्स को चिन्हित भी कर लिया गया है जहां पर आगे चल के इस प्रकार के जो पूरे के पूरे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं वो इस्टेब्लिश किए जा सकते हैं। अब क्योंकि आपको तो पता है कि एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ काफ़ी बड़ी होती हैं और इनको काफ़ी बड़ी जगह की ज़रूरत होती है ताकि इनकी assembly line, aircraft part, ancillary units और भी दूसरे जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी की जा सके, और इसके लिए भारत ने भी तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। हमारी अगली बड़ी अपडेट काफ़ी चौंकाने वाली है और ये F eighteen super hornet और INS Vikrant को लेकर के आ रही है। एक तरफ जहां भारतीय नौसेना ये निर्णय लेने वाली है कि Indian Navy के पहले indigenous aircraft carrier INS Vikrant से कौन सा एयरक्राफ्ट उड़ान भरेगा, तो भारतीय नौसेना के पूर्व वाइस एडमिरल ने कुछ ऐसा बोल दिया है जिसने सबका ध्यान उनकी तरफ आकर्षित कर लिया है। दरअसल वाइस एडमिरल विनोद परसिता सर ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि वो रशियन टेक्नोलॉजी को लेकर के 100% श्योर नहीं है। दरअसल INS Vikrant और INS Vikramaditya दोनों में जो अरेस्टिंग गियर टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करी, इस्तेमाल करी गई है वो रशियन है, और उनका कहना है कि ये जो अरेस्टिंग गियर हैं ये मिग ट्वेंटी नाइन के को ध्यान में रख करके बनाए गए हैं और वो 100% श्योर नहीं है कि वो F eighteen super hornet के लिए प्रॉपरली वर्क करेंगे, क्योंकि उनका कहना है F eighteen super hornet MiG twenty nine K की तुलना में तकरीबन 4.5 टन वजनी है, इसलिए वो 100% श्योर नहीं है कि ये सही से काम कर पाएंगे। उनका मानना है कि कोई भी एयरक्राफ्ट लिया जाए उसके पहले ये सुनिश्चित कर लिया जाए कि उनका जो ऑपरेशन है पूरा एयरक्राफ्ट कैरियर में वो सुरक्षित होने वाला है। और उनका ये मानना है कि अगर F eighteen super hornet लिए जाएंगे तो पहले INS Vikrant में हल्के फुल्के मॉडिफिकेशन किए जाने ज़रूरी हैं, उसके बाद ही ये Operate किए जा सकेंगे। हालांकि ये उनका पर्सनल ओपिनियन है, INS Vikrant के द्वारा या हम ये कह लें Indian Navy के द्वारा ऐसा कुछ भी अभी ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया गया है। और माना जा रहा है कि इसी वर्ष के अंत तक नेवी डिसाइड कर लेगी कि कौन सा एयरक्राफ्ट INS Vikrant से उड़ान भरेगा।
अपनी अगली अपडेट बात कर लेते हैं परम मित्र पाकिस्तान के बारे में। परम मित्र पाकिस्तान डिफेंस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा उत्साहित दिखाई पड़ता है, क्योंकि हाल ही में इन्होंने एक डिफेंस एग्जीबिशन आयोजित किया था जहां पर चीन और तुर्की के हथियार प्रदर्शित किए गए थे। और अब इसी प्रकार भारत के एरो इंडिया से कम्पीट करने के लिए पाकिस्तान एयरफोर्स भी प्लान कर रही है कि वो खुद का एक एयर शो ऑर्गेनाइज करेंगे जो कि 2023 या 24 में किया जा सकता है। और उनका मकसद साफ है कि ये जो एयर शो है ये भारत के एरो इंडिया शो का कॉम्पिटिशन होगा, इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं, जहां पर तुर्क, टर्किश और चाइनीज़ जो जेट्स हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, वो प्रदर्शित किए जाएंगे। क्योंकि आपको तो पता ही है कि पाकिस्तान में खुद का बनाया तो कुछ है नहीं, एयरक्राफ्ट चाइनीज़ हैं, फिलहाल तो चाइनीज़ है और आने वाले समय में तुर्किश भी हो सकते हैं। और माना जा रहा है कि पाकिस्तान 2024 तक इस प्रकार के जो एयर शो हैं उनको आयोजित कर सकता है। तो देखते हैं पाकिस्तान का एयर शो कैसा होता है और उसमें क्या-क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। खैर, भारत के एरो इंडिया की बात करें तो वो आपको फरवरी में देखने को मिल जाएगा, ये चीज़ अब ऑफिशियली कंफर्म हो चुकी है। और एक बड़ा सस्पेंस है अभी, कुछ सोर्सेज से बात करने पर पता चल रहा है कि तेजस मार्क टू स्टेटस डिस्प्ले में होगा, लेकिन कुछ का ये कहना है कि स्केल मॉडल ही प्रदर्शित किया जाएगा। तो देखते हैं ये सस्पेंस टूटता है या अभी भी बना रहता है। अपनी अगली अपडेट में बात करने वाले हैं अमेरिका के B-21 Raider के बारे में। B-21 बॉम्बर को अनवील होने में अब चंद दिन ही बचे हुए हैं, लेकिन इसको लेकर के अब जो काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है वो सामने आने लगी हैं। दरअसल अभी ये एयरक्राफ्ट अनवील नहीं हुआ है और China के जो एक्सपर्ट्स हैं उनको इस चीज़ का डर सता रहा है कि ये एयरक्राफ्ट आने के बाद चीन का जो एक पूरा का पूरा स्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट है एयर डिफेंसेस का, उसको ये आसानी से पेनिट्रेट करने की क्षमता से आएंगे। क्योंकि उनका ये मानना है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये China के अभी तक जो अभेद कहे जाने वाले एंटी एक्सेस और एंटी डिनाइल शील्ड हैं उनको भी ब्रेक कर सकेगा और हर प्रकार की स्ट्राइक करने में सक्षम होगा। क्योंकि चीन का मानना है अमेरिका ने इसमें हर प्रकार की जो एडवांस टेक्नोलॉजीज़ है अब तक की, जो कि कई दुनिया के देश विकसित भी नहीं कर पाए हैं, उनको झोंक दिया है और ये एयरक्राफ्ट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। हालांकि शुरुआत में माना जा रहा था कि शायद ये एयरक्राफ्ट सुपरसोनिक होगा, लेकिन अब ये माना जा रहा है कि ये सुपरसोनिक नहीं बल्कि सबसोनिक ही एयरक्राफ्ट होने वाला है, जो कि लॉन्ग रेंज तक जाके अटैक कर सकेगा। और ये बी टू बॉम्बर का एक सक्सेसर है। पेलोड्स की बात करें तो ये कन्वेंशनल के साथ साथ न्यूक्लियर स्ट्राइक करने में सक्षम होगा एज यूजुअल, जैसे बी टू बॉम्बर्स किया करते थे। लेकिन इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करी गई हैं, डिफेंस एक्सपर्ट्स ये मानते हैं, जो कि अभी मौजूदा किसी भी फाइटर जेट में नहीं है। वहीं अमेरिका का प्लान ये भी है कि चीन इससे पहले कि सिक्स जेन फाइटर को बनाए, अमेरिका को वो डिप्लॉय करना है और इसके बारे में हमने आपको पहले भी वीडियो में बताया हुआ है। तो फिलहाल के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।